नमस्कार, सुवागत है आप सभी का एच एस विठ लक्समी में आज इस वीडियो के अंदर आप सभी को बताने जा रही हूँ कि सबजी के अंदर नमक ज़ादा डाल देते हैं हम तो उसे कम करने का तरीका बताऊनी जिससे आप यूज मिलेकर अपने सबजी को सुवादिश्ट मना सकते हो और नमक की मातरा को कम कर सकते हो तो आपको बताती हैं सबजी में नमक ज़ादा हो जाने पर इसे कम करने के लिए आप इन तरीकों को अजमा सकते हैं जैसे अलू का इस्तमाल अलू नमक को सोखने में मदद करता है एक या दो छोटे अलू को छील कैर दो कैर उन्हें काट कर सबजी में डाले पांसे दस मिनर तक उबाले फिर अलू को निकाल ले टमाटर टमाटर की अमलता नमक को सुआद को कम करने में मदद करती है आप एक ताजा टमाटर कड़ा हुआ, एक से दो बड़े टमाटर की प्योरी डाले, अच्छे तरह मिलाईए और पांच-देस मिनद तक उबाले निम्बु कारश, निम्बु कारश नमक केर्टी के फन को कम करने में मदद करता है आदा चमच या एक चमच निम्बु कारश डाले अच्छी तरह मिलाईए सबजी के अंदर ध्यार रखे कि जदा निम्बु कारश डालने से सवाद खराब हो सकता है चीनी, अगर आप सभी को चीनी पसंद है तो आप चीनी को डाल कर भी सबजी को सुआद खराब होने से बचा सकते हो और इसे थोड़ी देर पकाईए दही, एक से दो बड़े चमस दही डालने से नमा का सुआद कम हो सकता है और सुआद में भी व्रदी हो शक्ति है लिए तरीकों का उपयोग करते समय थोड़ी मातरा सुरुआत करे और आवसेक्ता के नुसेद दीरे दीरे डाले हैस्वादले अपने पसंद के नुसार सम्मायोजित करे यदि आपनी चित है कि कितनी मतर में डालना है तो थोड़ा इंतर जार करें क्योंकि नम्मा का स्वार थोड़ी देर बाद कम हो सकता है